स्वास्थ और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर देख ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे नमस्कार दोस्तों स्वास्ति और संदरी में आपका एक बर फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बालों में दही के साथ शहत यानि हानी लगाने के कुछ पहतरिन फायदों के बारे में सदियों से बालों की खुबसूर्ति को निखाने के लिए दही कप्र किया जाता रहा है दही एक ऐसा ब्यूटी ट्रीटमेंट है जो आसानी सूपलब्ध हो जाता है और इसे इस्तमाल करना भी बेहद आसान होता है दही में लाक्टिक एसिन और नैच्रल प्रोबायोटिक्स प्रचुर मात्रा में मौजूद होता है जो बालों को हेल्जी होने से रोकता है शेहंत से नियमित अपने स्केल्ब की मसाज करने से स्केल्ब के ब्लड सर्कुलेशन में सुधार होता है जिससे बाल मजबूत बनते हैं शेहंत बालों को अंदर से पोशन देता है जिससे बाल रूखे वा बेजान नहीं दिखते हैं वैसे तो दही और शेह इसके लिए एक बॉल में दो चमच दही ले ले इसके बाद इसमें दो चमच शहर डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हेर डाई बरश की सहयता से अपने पुरे बालो में अच्छे से अपलाई कर ले एक से दो घंटा इसे अपने बालो में लगा रहने दे फिर पानी से बाल धो ले वीक में दो से तिन दिन इस पैक का इस्तेमाल करने से बहतर रिजल देखने को मिलते हैं दही और शहद से बना पैक बालो को काफी फैदा पहुचाता है इसमें एंटी आक्सिडेंट के अलावा कई ऐसे पोशिप तत्त दो पाये चाते हैं जो बालो को संपुन पोशन देते हैं जिसे बाल लंबे घनी वा चमकदार बनते हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालो में दही के साथ शहद यानि हनी लगाने के कुछ बहतरिन फायदों के बारे में जाना आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवशी ही पसंद आया होगा हमारे नए-नए स्वास्ते और संदरी सम्मद्धी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तथा हमारे वीडियो पसंद आई हूँ तिसे लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नए-नी जानकारिया आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद